हेलो दोस्तों, एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज की जो रेसिपी है थोड़ी मल्टीपर्पज़ टाइप है। आप इसे सफ़र में ले जाने के लिए बना सकते हो, किसी छोटी मोटी पिकनिक पार्टी के लिए बना सकते हो, नाश्ते में तो ऑब्वियसली बना ही सकते हो। इंस्टेंट है तो सूजी से बनाएंगे। दो कटोरी हमने यहाँ पे सूजी ली हुई है, इसमें डालेंगे एक कटोरी से थोड़ा सा कम दही। अगर दही बिल्कुल ताज़ा है तो एक कटोरी डाल लीजिए, खट्टा है तो आधा कटोरी डाल लीजिए। तो यहाँ पे दही डाल लेंगे और दही के साथ ही साथ में थोड़ा सा हम पानी भी डालेंगे और सूजी को हमें भिगो के रखना है। तो सूजी को लगभग 10-15 मिनट के लिए तो कम से कम भिगो ही दीजिए। अगर आपके पास टाइम रहता है तो आप आधे घंटे के लिए भी भिगो सकते हो, या फिर अगर आपको और भी ज़्यादा जल्दी है तो आप इसे थोड़ी देर फेंट दीजिए विस्कर से या चम्मच से और बस पाँच मिनट के लिए कवर करके रख दीजिए, क्योंकि इसकी बाकी की जो प्रिपरेशन करनी है उसमें आपको दस बारह मिनट तो लग ही जाएंगे। तब तक जो सूजी है वो फूल जाएगी। तो सबसे पहला काम हम स्टार्ट करेंगे जब भी इसे बनाना तो सूजी को भिगोने से ही स्टार्ट करेंगे। दही सूजी को भिगो दिया है, चाहो तो थोड़ा नमक भी इसमें डाल सकते हो। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं सूजी की इंस्टेंट idli. तो सूजी की idli जो होती हैं बहुत अच्छे से फूलती हैं और बहुत स्वादिष्ट लगती हैं और बनाना तो इन्हें इतना आसान है कि कभी आपसे बिगड़ ही नहीं सकती हैं ये idli. तो अब यहाँ पर देखिए हमने कवर करके रख दिया था। अब जो सूजी है ना वो भीग चुकी है, देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है। तो थोड़ा पानी इसमें हम और डालेंगे और इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अच्छा, idli तो आपको मैं मैंने पहले भी कई बार आपको इसकी वीडियो दी है, लेकिन जो है idli से ज़्यादा टेस्टी आज होने वाली है चटनी की। आप idli कम खाएंगे, चटनी ज़्यादा पिएंगे, तो बहुत अलग तरीके की चटनी होने वाली है। बिना नारियल के बनेगी, ज़्यादातर कोकोनट की चटनी या सांभर के साथ ही सर्व की जाती है idli. तो ना सांभर आपको चाहिए ना कोकोनट चटनी चाहिए, सिर्फ घर में जो सामान पड़ा है उसी से हम चटनी बनाएंगे आज। और यहाँ पे देखिए सूजी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया हुआ है और इसमें थोड़ा पानी डाल करके इसे इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी को परफेक्ट कर दिया है। अब हमें चाहिए प्रेशर कुकर, तो हमने तीन लीटर का कुकर ले लिया है और कुकर का जो मेरे पास स्टैंड है idli वाला वो तीन लीटर वाला है, इसलिए तीन लीटर का कुकर लिया है। कुकर में डेढ़ गिलास पानी डाल के उबलने के लिए रख दिया है और साथ ही साथ ये जो स्टैंड है तो इसे हम थोड़ा ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप जो है कटोरी में बना सकते हो, गिलास में बना सकते हो, किस तरीके से बना सकते हो, बिना कुकर के बना सकते हो। उसकी वीडियो के जो लिंक है वो आपको आई बटन में मिल जाएंगे, आप वहां से जाके क्लिक कर सकते हो। या फिर मेरा जो दूसरा कुकिंग चैनल है कुक विद रश्मि सचान, वहां जा सकते हो, आपको बहुत तरीके की idli की और चटनी की रेसिपीज़ मिल जाएंगी। तो आज आपको बिल्कुल अलग तरीके की चटनी की रेसिपी दे रही हूँ। तो यहाँ पर कुकर का जो ढक्कन था उससे मैंने सीटी हटा दी है और रबर भी हटा दी है। साथ ही साथ हमने जो हमारे स्टैंड हैं idli वाले उसमें भी हमने लगा लिया है तेल। अब जो बैटर है इसमें हम डालेंगे इनो इसे फर्मेंट करने के लिए। तो इंस्टेंट फर्मेंटेशन के लिए हम इनो का यूज़ करते हैं। पूरा एक पैकेट इनो डाल देंगे। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आधी चम्मच मीठा सोडा डाल देना, दही के साथ बहुत अच्छे से रिएक्ट करता है और एकदम फूली फूली idli बनेगी। कई बार इनो ख़त्म हो जाती है तो मैं सोडे का इस्तेमाल करती हूँ। सोडा से भी इतनी ही बढ़िया idli बनके तैयार होती हैं। इनो डालते ही और मिलाते ही देखिए बैटर में कैसे बुलबुले उठने लगे हैं और बैटर एकदम हल्का हो गया है, फूल गया है, पूरा कटोरा ऊपर तक भर गया है। परफेक्ट टाइम होता है, बस तुरंत जब आप इनो मिलाएं तो इनो मिलाने के बाद में बस जितना जल्दी हो सके उतना फटाफट आप इसे स्टैंड में भर दें और जो है तुरंत इन्हें स्टीम होने के लिए रख दें, क्योंकि ज़्यादा देर रखे रहेंगे तो इनो का जो असर है वो कम होता चला जाएगा। भर दिया है और इस तरीके से लॉक करेंगे। बचे हुए बैटर को तुरंत आप कवर करके ही रखें। यहाँ पानी उबल रहा है कुकर में, तो उबलते हुए पानी में इस तरीके से हम रख देंगे। पानी की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज़ जो नीचे वाली idli हैं वो पानी से भीग जाती हैं। अब ढक्कन लगा देंगे और छः मिनट के लिए लो फ्लेम पर स्टीम करेंगे, ओनली फॉर सिक्स मिनट। छः मिनट में आपकी एक दर्जन यानी बारह idli बनके तैयार हो जाएंगी। तो देखिए छः मिनट बाद हमने गैस को ऑफ़ कर दिया था और फिर कुछ देर बाद हम इसे खोलेंगे और idli हमारी जब तक ठंडी हो रही है, क्योंकि अभी तो उन्हें हाथ लगाना भी मुश्किल है, तब तक हम चटनी की तैयारी करेंगे। तो कोई भी कढ़ाई या पैन ले लीजिए, इसमें डालिए तेल और इस तेल के साथ ही हमने डाला है, तेल गर्म हो जाने पर आधा कटोरी मूंगफली के दाने डाले हैं हमने यहाँ पे। और जो है तेल हमने सरसों का लिया है, आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हो। टमाटर को इस तरीके से बीच से दो टुकड़े कर दीजिए और साइड में डाल दीजिए। टमाटर भी भूनते जाएंगे और इधर हमारे मूंगफली के जो दाने हैं वो भी भुन जाएंगे। तो टमाटर हमने ले लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के हाइब्रिड टमाटर लिए हैं। देसी टमाटर से बहुत खट्टी बनती है चटनी, फिर इसका वो टेस्ट नहीं आता है। और यहाँ पर देखिए मूंगफली के दाने भी साथ के साथ भुनते रहेंगे इस तरीके से। सो, अगर आप कढ़ाई में बना रहे हो, क्योंकि कढ़ाई में इतना स्पेस नहीं होता है, तो आप पहले मूंगफली के दाने फ्राई करके हटा लेना, बाद में बाकी सारा प्रोसेस जैसे मैं दिखाऊंगी वीडियो में वैसे आप कर लेना। तो इसमें तो पैन में इतनी जगह होती है कि सारा काम एक साथ ही हो जाता है। तो उधर टमाटर भी खूब अच्छे से भून रहे हैं। और अब हम क्या करेंगे, थोड़ी सी इसमें एक चम्मच के जितनी साबुत धनिया डालेंगे। ये चटनी इतनी स्पेशल है कि शायद यूट्यूब पे आपको कहीं नहीं मिलेगी, क्योंकि ये चटनी की जो रेसिपी है ये एक ढाबा वाले अंकल की है जिन जिनसे मुझे मिली थी। तो बहुत ही टेस्टी होती है ये चटनी। इसमें तड़का वड़का लगाने का कोई झंझट नहीं होता है, बस इसको भूनो इस तरीके से और पीस दो। अब इसमें डाली है मैंने बेडगी मिर्च और लहसुन की कलियां दो तीन। बेडगी मिर्ची से कलर बहुत अच्छा आता है और तीखा कम रहता है। अगर आपके पास बेडगी मिर्च नहीं है तो सूखी लाल मिर्च जो आपके घर में है ना, उसके बीज निकाल दो, बीज से तोड़ के उन्हें बस थोड़ा सा टैप कर दो नीचे, बीज निकल जाएंगे। अगर आपको तीखी चटनी पसंद है तो बीज मत निकालो, सूखी मिर्ची अपने हिसाब से एडजस्ट कर लो, लेकिन हरी मिर्ची इसमें नहीं जाएगी। हरी मिर्ची की थोड़ी अलग सी महक होती है ना, तो इस चटनी के साथ वो अच्छी नहीं जाती है और कलर भी नहीं आता है।
अब देखिए यहाँ पर हमने लिए हैं छोटे प्याज। छोटे प्याज नहीं है तो नॉर्मल प्याज को काट करके मोटा मोटा ले लेना है। अब हमने जो है प्याज को भी साइड में डाल लिया है। और जो हमारे दाने हैं यानी मूंगफली है वो भी अच्छे से भुन रही है। सारी चीज़ें इसमें अच्छे से पक रही हैं। धीरे धीरे गैस की फ्लेम को मैंने लो मीडियम रखा हुआ है। हाई कर देंगे तो सारी चीज़ें जल जाएँगी, स्पेशली पीनट्स। तो वो सब चीज़ें अवॉइड करने के लिए अब हम यहाँ टमाटर को एक बार पलटेंगे, क्योंकि अभी तक हमने एक बार भी इन्हें फ्लिप नहीं किया है। तो नीचे से ये अच्छे से पक चुके हैं। अगर गैस की फ्लेम थोड़ी आप हाई कर दोगे तो और अच्छा सा टमाटर में कलर आ जाएगा। तो जब तक टमाटर प्याज सॉफ्ट हो रहे हैं, यहाँ पर स्टैंड को खोल लिया है। थोड़ा सा ये ठंडा हो गया है दो मिनट में। अब चाकू या चम्मच की सहायता से इस तरीके से हम idli निकाल लेंगे। देखिए कितनी बढ़िया idli बनके तैयार हुई है, बिल्कुल परफेक्ट idli, वो भी छः मिनट में बारह idli बनके तैयार है। और चटनी भी जो आपकी है वो पाँच मिनट वाली है, पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाती है। तो इस चटनी के साथ में आपको सांभर या कोकोनट चटनी की आपको बिल्कुल कमी नहीं महसूस होती है। मेरे घर में idli बहुत ज़्यादा बनती है। साउथ इंडियन फ़ूड मेरे यहाँ बहुत पसंद किया जाता है, मुझे और मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो हम अक्सर नाश्ते में साउथ इंडियन नाश्ता ही बनाते हैं, क्योंकि ये बहुत हेल्दी भी होता है, जल्दी बन जाता है, टेस्टी भी बहुत होता है, तेल मसाले भी ज़्यादा नहीं लगते हैं। अब यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं तो हल्का ठंडा करने के बाद में मिक्सी जार में ले लेंगे और इसमें डालेंगे थोड़ा सा हम नमक। और अगर और थोड़ी सी खटास चाहिए, टमाटर बिल्कुल खट्टे नहीं हैं तो इमली डाल सकते हो थोड़ी सी इसमें आप। थोड़ा पानी डाल करके पहले हम पीसेंगे इसे और बाद में हम और पानी इसमें मिला के इसे पतला कर लेंगे। तो अभी मैं इसमें ज़्यादा पतला नहीं किया है, कुछ इस तरीके की चटनी बनके तैयार होती है। आपकी चटनी तैयार है, idli तैयार है जो कि स्पंज जैसी नरम है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करें, idli इंजॉय करें।